मनुष्य के जीवन में उसकी जो चाहते हैं ना, जो वो चाहता है, वो बहुत कुछ डिसाइड करता है कि उसका जीवन कैसा होगा। ये कहते हैं कि मनुष्य वो कर तो सकता है जब वो चाहता है, कम से कम उसके लिए ट्राई कर सकता है, पर उसकी जो चाहते हैं वो कैसे बदली जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब आप जो चाह रहे हो वो करोगे, पर आपकी चाहते ही आप कैसे बदल सकते हो। और जो वो सीख गया वो अपनी डेस्टिनी बदल सकता है, वो अपना फ्यूचर बदल सकता है। अब आप इस तरह से समझ सकते हो, जैसे आपका चाहत है कि भाई एक जॉब करना है, सबकी चाहत वही है सो आपका जॉब करना है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे सभी जॉब कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी अरब के व्यक्ति से मिलो, उससे कहो वो अपनी पत्नी की कल्पना करे, किसी से भी मिलो तो वो आपको वही ड्रेस बताएगा जो वहाँ चल रही है। तो वो उसकी चाहत है या उस स्थान की चाहत है? ऑफ कोर्स उस स्थान की चाहत है। आप किसी फ्रेंच व्यक्ति से मिलो और उससे कहो कि वो अपनी मदर को किस कपड़ों में देखना चाहेगा, तो वो, वो कपड़े बताएगा, जो स्कर्ट है, वहाँ का जो टॉप है, क्योंकि वहाँ पर तो वही चलता है। तो उसकी चाहत है या एरिया की चाहत है आपकी? उसकी चाहत है। तो मतलब कहने का ये हुआ कि हमारी चाहतें भी अपनी नहीं है, हमारी चाहतें भी जो है ना हमारे बैकग्राउंड से आ रही हैं, हमारे रिलीजन से आ रही हैं, हमारे आसपास की चीज़ों से आ रही हैं। तो उनको अगर आप श्रेष्ठ करो, अगर उसमें आप बदलाव लाओ, तो आपकी चाहतें भी बदल सकती हैं, जीवन का लक्ष्य भी बदल सकता है और जीवन भी बदल सकता है। इसलिए ज्योतिष में भी लिखा है, देश काल पात्र के अकॉर्डिंग कुंडली वर्क करती है। आप किस परिवार में हो, आप किस देश में हो, कैसे आपके दोस्त हैं, उसके अकॉर्डिंग कुंडली आपको ऊपर नीचे ले जाती है। तो अपनी संगति बदलिए, संगति को बदलने का कम से कम आपकी नॉलेज के अकॉर्डिंग प्रयास कीजिए कि आपकी जो संगति हो वो अच्छी बुक्स की हो, अच्छे वीडियोस की हो, अच्छे आपके दोस्त हो, आपका इन्वायरमेंट थोड़ा बेहतर हो। और एक बात और, जो चीज़ पर सबकी निगाह होती है वहाँ कंपटीशन बहुत होता है, सभी को नौकरी ही करनी है। बहुत सारे लोग आते हैं, नौकरी कब लगेगी भैया, जब सबको ही नौकरी लगनी है और उसमें तो सौ ही वैकेंसी निकलनी है, तो और हजारों की में योग है you know, नौकरी वाला, तो लगेगी तो सौ की, तो क्यों ना उस जगह ट्राई किया जाए जो अच्छी भी है और जहाँ कोई कुछ करना भी नहीं चाह रहा है। जैसे कि कुछ दो चार साल पहले यूट्यूब हो सकता था, वहाँ पे भी कंपटीशन बढ़ रहा है, इंस्टाग्राम, कोई और भी ऐसी चीज़, नई चीज़ जहाँ कंपटीशन तो कम है और चीज़ें अच्छी हैं, तो बुद्धि का उपयोग कीजिए। अगर आप नहीं तो कुछ और लोगों से मिलिए, नया ग्रुप बदलिए, कुछ नया कीजिए, वहाँ से कोई रास्ता निकलेगा। यही एक तरीका है जिससे व्यक्ति अपना भविष्य बदल सकता है। खैर आ जाते हैं अब मेष राशि के चार्ट के ऊपर कि क्या लेकर आई है जनवरी 2023 की। बहुत सारी खुशियां लेकर आई है, आपकी इच्छाओं को पूरी करने वाली बात, आपकी चाहतों को पूरी करने वाली बात लेकर आई। इसलिए मैंने चाहत के ऊपर जोर दिया कि 17 जनवरी के बाद से शनि आपके इस भाव में जाएंगे जिसको हम अपनी चाहत पूर्ति का, इच्छा पूर्ति का बोलते हैं। 17 तारीख को शनि दसम से एकादश में चले जाएंगे कि आपकी इच्छाएं पूर्ण हो सकती हैं। अब इच्छा ऐसी करो जो कुछ बेहतर हो, अच्छी हो, जहाँ पर कंपटीशन भी कम हो, बुद्धिमानी से, तो हो सकता है कि चीज़ें आपकी अकम्प्लिश हो जाए। बहुत बड़ा परिवर्तन करीब 118 साल बाद ऐसा हो रहा है। शनि एकादश भाव में कुंभ राशि में मूल त्रिकोण में आपके लिए आ रहे हैं। इसके साथ साथ इस महीने बाकी ग्रहों के परिवर्तन हम दे, देख सकते हैं। देखिए राहु यहीं पर रहेंगे, लग्न में ही रहेंगे, ये यहीं पर रहने वाले। मंगल द्वितीय भाव में रहेंगे, राहु प्रथम भाव में रहेंगे और केतु सप्तम भाव में तुला राशि में है। भाग्य के भाव में नवम भाव में बुध और सूर्य गोचर करते दिखाई देंगे। इसमें से बुध जो है 17 तारीख तक वक्री रहेंगे और सूर्य 15 तारीख को दसम भाव में मकर राशि में गोचर कर जाएंगे। शुक्र की स्थिति भी आप दसम भाव में उनको गोचर करता हुआ देख सकते हैं, जो कि 21 तारीख के बाद एकादश भाव में पहुंच जाएंगे, शुभ भाव में पहुंच जाएंगे और यहाँ पर शनि के साथ बैठेंगे, जो कि बहुत खूबसूरत परिवर्तन है। तो बहुत सारी अच्छी चीज़ें महीना लेकर आ रहा है और अगले 2.5 साल आपके लिए बहुत अच्छे हो सकते हैं। अभी से अगर आपने अपनी चाहतें बदली, कभी-कभी तो चाहते ही वो नहीं होती ना जो होनी चाहिए, तो मैंने इस बात पे इसलिए जोर दिया है। बाकी अब रिजल्ट पे आ जाते हैं। देखिए क्या होगा, शनि एकादश में आएंगे, चाहतों की पूर्ति होगी, आपकी कुछ इच्छाएं पूर्ण होंगी, जैसे कि शादी विवाह की इच्छा पूर्ण हो सकती है, संतान प्राप्ति, ये, ये की इच्छा, क्योंकि ये तो सभी की होती हैं अक्सर। स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई लिखाई में आप थोड़ा अच्छा कर सकते हैं, ये इच्छाएं तो होंगी ही होंगी। थोड़ा ख्याल क्या रखना है, डिसिप्लिन्ड रहना है, हार्ड वर्क करना है, मेहनत करना है थोड़ा सा किसी भी इच्छा पूर्ण करने के लिए। तो हायर एम्बिशियस जो होता है ना, जो हम कहते हैं महत्वाकांक्षा, उसका ध्यान रखना है कि वो सही डायरेक्शन में हो। कई बार महत्वाकांक्षा तो होती है पर उसकी डायरेक्शन अलग होती है। जैसे रावण की अगर आप बात करोगे तो उनकी, उन्होंने बहुत कुछ किया, ज्ञान प्राप्त किया, भगवान शिव को प्रसन्न कर लिया और बहुत सारी विजय प्राप्त की, तीनों लोगों पे लगभग राज किया। एक तरह से ज्योतिष के प्रकांड विद्वान थे, नौ के नौ ग्रह उनके उसमें थे, रावण संहिता की रचना की और भगवान शिव को भी उन्होंने ऐसे नहीं करा, ज्योतिष में उसका वो मिलता है। उनके चार्ट में अगर आप देखोगे सूर्य बहुत अच्छे, गुरु भी ठीक है, चंद्रमा थोड़े से ठीक नहीं है। और चंद्रमा मन को दिखाते हैं और चंद्रमा किसके सर पे रहते हैं? भगवान शिव शंकर के सर पे रहते हैं। तो उन्होंने भगवान शिव से इसी वजह से उनका इतना बड़ा कहीं ना कहीं रावण को इतना महान बन पाए, क्योंकि उन्होंने वो प्रार्थना की कहीं ना कहीं जो उनके ज्योतिष से निकल कर आती है। पर एक जगह मार खा गए, कहाँ पर? मन के लिए सिर्फ प्रार्थना आवश्यकता नहीं है, कर्म के लेवल पर उनके मन की कमजोरी कहीं ना कहीं शुक्र जो है दसम भाव में बैठ के ना वासना को थोड़ा बढ़ाते हैं। और माता सीता हो गई, अप्सरा रंभा हो गई, और उनके परिवार की भी एक महिला थी, उनके साथ भी उन्होंने कुछ इस तरह के चीज़ें की कि उनको श्राप तक लग गया। सीता को क्यों नहीं छुआ? क्योंकि उनको श्राप लग चुका था कि अगर किसी स्त्री को आप इस तरह से दुष्कर्म आदि करोगे तो आपके सर के टुकड़े हो जाएंगे। इसके साथ साथ उनके परिवार में भी उनको श्राप मिला था कि आपकी एक जो कारण जो बनेगा ना विनाश का, वो कोई स्त्री बनेगी। तो मतलब ज्योतिषी रेमेडी की, भगवान शिव की प्रार्थना भी की, अभिषेक भी किया, सब कुछ किया, पर कर्म के लेवल पे उस चीज़ को वो ध्यान नहीं रख पाए। तो इतना महान चार्ट होते हुए भी उस चार्ट में कोई कमी नहीं है, उसके बाद भी विनाश हो गया। तो कर्म ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और शनि महाराज एकादश में लाके ये भी कह रहे हैं कि आप ऐसे कर्म कीजिए जिनसे आपका लाभ हो, सही रास्ते से कीजिए, लाभ भी होगा। कई बार शनि एकादश भाव में आपको ऐसे कर्मों से भी लाभ करा सकते हैं जो बहुत ज़्यादा एथिकली सही ना हो, पर ध्यान रखना है कि उनसे दूर ही रहने की कोशिश की जाए। यहाँ पर शनि का पंचम भाव पर आपकी शिक्षा आदि के लिए अच्छा है। प्रेम में रेस्पॉन्सिबिलिटी निभानी होगी, शिक्षा में रेस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी, मेहनत, हार्ड वर्क की आवश्यकता होगी, तब जाके आपको लाभ होगा। स्टॉक मार्केट आदि से भी इक्कीस तारीख के बाद इस महीने बहुत लाभ हो सकता है। पूरी साल के लिए भी स्टॉक मार्केट आदि से आपको लाभ होने की संभावना बनती है, डिपेंड करेगा जन्म के चार्ट पर। इनहेरिटेंस मिल सकता है आपको, इनहेरिटेंस मिल सकता है। सास ससुर के साथ कुछ मतभेद बन सकते हैं, ये हल्का सा नेगेटिव आता है, उस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। मैरिज लाइफ के मामले में भी बहुत बेस्ट महीना नहीं कह सकते आप अभी। मैरिज लाइफ के मामले में हल्का सा ध्यान रखना है। बोलते हैं ना, रहीमन धागा प्रेम का मत जोड़े चटकाए, जुड़े ते फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। इसके लिए सबसे पहले मैं यही कहूंगा कि हर व्यक्ति में अवगुण होता है, आपके माता में भी था, आपके पिता में भी था, आपके गुरुओं में भी है। ईश्वर के अलावा कोई परफेक्ट नहीं है। तो आप क्या ढूंढ रहे हो? पहले अपने अवगुण सुधार लो, फिर दूसरे के भी सुधार लेंगे। पहले अपनी चीज़ों पर ही ध्यान दे लो, फिर दूसरे को भी दे लेंगे। पर हमारा ध्यान तो सारा बाहर ही है, दूसरों पर ही है, और ये कहीं ना कहीं रिश्तों में खटास का कारण होता है। अगर अपने पे ध्यान रहे तो समय नहीं बचेगा दूसरे पे ध्यान देने का। तो ये बहुत अच्छी रेमेडी है, कई बार काम कर जाती है, तो आप कोशिश जरूर कीजिएगा। और ये चाहत बड़ी मुश्किल है कि खुद को सुधारा जाए, पर इससे दुनिया, दुनिया बदल सकती है, क्योंकि आपकी दुनिया आपके थ्रू है। आप सोच रहे हो दुनिया को हम बाहर से बदल दें, बाहर से नहीं बदल सकते। आप जो सोचते हो अपने माइंड से सोचते हो, आपकी चाहतें भी आपके थ्रू होती है, आप जो देखते हो वो भी आपका माइंड डिसाइड करता है। तो सारी जो चीजें हैं वो आपके थ्रू हो रही हैं, तो पहले अपने को ही बदलो ना। तो ये आ गया आपका बहुत अच्छी रेमेडी किसके लिए? मैरिज लाइफ के लिए, रिश्तों के लिए। अब ऐसा मैंने क्यों कहा? क्योंकि सप्तम भाव में केतु गोचर कर रहे हैं और लग्न में राहु हैं, ये दोनों तामसिक ग्रह कहलाते हैं, इस वजह से इनकी आवश्यकता है। राहु केतु काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, अहंकार को दिखाते हैं। इनका बढ़ जाना नेगेटिव होता है, इसलिए इनसे लोग डरते हैं। पर अगर ये अंडर कंट्रोल रहें तो कोई बात नहीं है, तब तो ये अच्छे ही हैं। थोड़ा सा लालच कोई बुरी बात नहीं है, पर लालच के लिए आप गलत रास्ता चुने वो गलत हो जाता है, वो ध्यान रखना। हायर एम्बिशन कोई बात नहीं है, एम्बिशन ठीक है, साथ में रिश्तों का भी ध्यान रखें, परिवार का भी ध्यान रखें, अपने पार्टनरों का भी ध्यान रखें, तो चीज़ें ठीक रहेंगी। तो ये राहु केतु का हो गया। राहु केतु का गोचर उतना बेस्ट नहीं है, पर शनि का गोचर आपके लिए बेस्ट हो रहा है। और समय के साथ साथ गुरु का भी आपका अप्रैल में बहुत अच्छा गोचर होने वाला है। जब गुरु लग्न में आएंगे बारहवें भाव से तो ऑफकोर्स बेटर होने वाला है। अभी गुरु पे आ जाते हैं। फिलहाल में गुरु गुरु जो है आपका थोड़ा खर्चा करा सकते हैं, विदेश ले जा सकते हैं। अगर आपके चार्ट में विदेश में कामयाबी का योग है तो ये गुरु आपके लिए बढ़िया हैं, अच्छे हैं। थोड़ा एक्स्ट्रा खर्च रहेगा यहाँ पर। आपका ध्यान स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, दान पुण्य की तरफ हो सकता है। स्वास्थ्य का भी आप हल्का सा ध्यान रखें तो ठीक रहेगा। धन के मामले में थोड़ा ध्यान रखें। हाँ, धन का खर्च मैं बता रहा हूं, पर वहीं अगर आप मल्टीनेशनल कंपनी में किसी इमेजिनेशन से जुड़ा हुआ काम है आपका, विदेशों से जुड़ा काम है, ट्रैवल आदि से जुड़ा हुआ काम है, स्पिरिचुअलिटी, अध्यात्म, हॉस्पिटल, इन सब जेल आदि से जुड़ा हुआ काम हो सकता है, आप जेल में कुछ कर्मचारी हैं तो आपके लिए अच्छा है। फिर ये गोचर डिपेंड करता है कि कौन कहाँ कैसे काम कर रहा है। इसके साथ साथ गुरु आपके घर जमीन खरीदने के योग थोड़ा सा बना रहे हैं, वो बढ़िया है। शत्रु बढ़ सकते हैं आपके, उससे बचना है आपको। काम में हार्डशिप बढ़ेगी, हार्ड वर्क रहेगा, मेहनत रहेगा, वो तो खैर होनी चाहिए कि हार्डशिप नहीं होगी तो हम सीखेंगे क्या, जो गलती नहीं कर रहा वो सीख नहीं रहा। और हार्डशिप नहीं है इसका मतलब आप बढ़ नहीं रहे आगे। वो हर जगह है ना, आपने जो लोग एक्सरसाइज करते हैं वहाँ पे भी आपने देखा होगा कि भाई जब शुरू में एक्सरसाइज करते तो ऐसा लगता है कि थोड़े दिन बाद थोड़ा जो करते हैं, जो नहीं करते हैं उन्हें तो पता ही नहीं लगता, तो थोड़ा बहुत बॉडी बनता है ऐसा, पर उसके बाद फिर शरीर ना यूज टू हो जाता है, तो फिर आपको किसी की तरह से उसको थोड़ा एफर्ट बढ़ाना पड़ता है या नंबरिंग बढ़ानी पड़ती है, कुछ करना पड़ता है ताकि कुछ हो। तो लाइफ में भी यही है, कुछ ना कुछ सीखते रहना, कुछ ना कुछ अपग्रेड करते रहना, कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश करते रहना। इसका मेन मकसद बल्कि सफलता है, सफलता से भी बड़ा है जीवन। जीवन का नाम ही यही है, कुछ करते रहो, चलते रहो, सीखते रहो। और तो रिटायरमेंट के बाद भी लोग कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। और नहीं तो टेनिस ही सीख लिया, स्विमिंग ही सीख ली, म्यूजिक ही सीख लिया, और नहीं तो घर पे अंदर ही कुछ यूट्यूब के थ्रू सीख सकते हो। ज़रूरी नहीं है पैसा खर्च करना, बाय चांस पैसा नहीं है, पर कुछ सीखते रहोगे तो जीवन जीते रहने की एक अंदर से एक भावना आती है जो ज़रूरी है। ये गुरु का हो गया। गुरु और आ, शनि दोनों ही आपको इनहेरिटेंस मिलने का योग बना रहे हैं। अचानक धन प्राप्ति, वो ऐसा धन जो आपने नहीं कमाया, उसकी पॉसिबिलिटीज है। और सास ससुर की लाइफ में कुछ बड़े चेंज आ सकते हैं, उनके साथ मतभेद भी हो सकता है, इस चीज़ का ध्यान हमको रखना होगा। सूर्य की अगर हम बात करें, सूर्य नवम में है और दसम में है। नवम में जब सूर्य रहेंगे तो शिक्षा के लिए अच्छे हैं, एजुकेशन के लिए अच्छे हैं, स्टॉक मार्केट आदि के लिए अच्छे हैं, पर पंद्रह तारीख के बाद जब दसम में आएंगे तो जॉब आदि लगने के लिए अच्छे हैं। जॉब के लिए ज़्यादा अच्छा महीना है, बिजनेस के मामले में थोड़ा ध्यान देना है, मतलब पार्टनर्स के साथ मतभेद होने के चांसेस बनते हैं। सूर्य का दसम में आना बॉस के साथ अच्छा है और आपको कुछ फेम मिलना, अवार्ड्स मिलने को दिखाता है, क्योंकि दसम भाव फेम का होता है, नाम का होता है, उसके लिए बढ़िया है। सूर्य का हो गया। शुक्र की बात करें तो शुक्र का गोचर जो है इक्कीस तारीख के बाद ज़्यादा अच्छा है। इक्कीस तारीख तक थोड़ा सा आप कह सकते हो कि बिजनेस के लिए तो ठीक है, अगर आपका बिजनेस फीमेल से जुड़ा है, क्रिएटिविटी से जुड़ा है, आपकी स्पाउस की लाइफ में भी कुछ चीज़ें आ सकती हैं, बढ़िया चीज़ें आ सकती हैं, पर आपको ना थोड़ा बिजनेस और पार्टनरशिप को थोड़ा अलग करके चलना पड़ेगा इक्कीस तारीख तक। उनके मिक्सचर से गड़बड़ हो सकता है। जैसे आप काम को, ऑफिस के काम को घर में ले आओ, या फिर आप ऑफिस में कोशिश करो कि आपके रिश्ते अच्छे रहें, तो वहाँ पर एक डिप्लोमेटिक रहना पड़ेगा आपको, तो आपकी चीज़ें बढ़िया रहेंगी। इक्कीस तारीख के बाद आपको लाभ दिखा रहा है, आपके पार्टनर्स को लाभ दिखा रहा है, पार्टनरशिप से लाभ दिखा रहा है। तो बिजनेस के मामले में कहो कि इक्कीस तारीख के बाद महीना ज़्यादा ठीक है, जॉब के लिए लगभग पूरा ठीक है, जॉब वॉब लगने का चांसेस पंद्रह तारीख के बाद थोड़ा ज़्यादा है। ये शुक्र का भी हो गया आपका, गुरु हो गए, शनि की हमने बात कर ली, बुध रह गए। देखिए बुध सत्रह तारीख तक वक्री है, तो कम्युनिकेशन का ध्यान रखना है, बात किस तरह से कर रहे हो, कोई ईमेल लिखते वक्त कोई गलती ना हो, डॉक्यूमेंट्स वगैरह में कोई गलती ना हो, कोई भी काम करो तो सत्रह तारीख तक हल्का सा ध्यान रखो, क्योंकि बुध वक्री चल रहे हैं। बुध छठे भाव का स्वामी है जो रोग ऋण शत्रु को दिखाता है, भाग्य में आ रहा है। तो रोग ऋण शत्रु का भाग्य में आना मतलब यही है कि अगर आप डॉक्टर हो, आप वकील हो, तो आपके लिए अच्छा ही है ये। और अगर आप क्रेडिट लेना चाहते थे बैंक आदि से तो वो मिल सकता है, उस चीज़ की भी संभावना। आपका छोटा भाई वगैरह के जीवन में कोई यात्रा आ सकती है, आपकी मम्मी की साइड से कोई व्यक्ति आपसे मिलने आ सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी है। भाग्य के क्षेत्र में थोड़ा एफर्ट आपको करना रहे, करना पड़ेगा, करना चाहिए आपको, ये भी दिखा रहा है। मंगल की बात करें, लग्न का स्वामी द्वितीय भाव में, धन के लिए, परिवार में शांति के लिए आप काफी प्रयास करोगे, पर उसके बावजूद थोड़ा सा कलह मतभेद रह सकता है, आपको उस पर ध्यान नहीं देना, इग्नोर करना है, अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहना, नेकी कर दरिया में डाल, अपनी तरफ से सही करते रहना है। मंगल का यहाँ आना आपको रियल एस्टेट, जमीन, आ, कोई कह सकते हैं कमीशन का कार्य हो, आप अगर प्लेयर हो, स्पोर्ट्स में हो, आप फोर्स में हो, आपका कार्य अग्नि अस्त्रों से जुड़ा है तो उससे आपको लाभ करा सकता है। पर वाणी का आपको यहाँ से ध्यान रखना है, वाणी का ध्यान रखना है। पढ़ाई लिखाई में एफर्ट, मेहनत की आवश्यकता रहेगी। सास ससुर इन लॉस के साथ थोड़ा गड़बड़ हो सकती है। यात्रा करते वक्त सेफ ड्राइव करने का, बहुत ज़्यादा तेज़ चलाने की कोशिश नहीं करनी, आंखों का भी ख्याल रखना है, आंखों का भी ख्याल रखना है, क्योंकि ये भाव आंखों को भी दिखाता है। गर्दन, वाणी, ये सब यहाँ का अगर थायराइड की आपको दिक्कत है तो बढ़ सकती है, उस चीज़ का ध्यान रखना है। तो ये हो गए सारे ग्रह। अब आ जाते हैं त्योहारों के ऊपर। इस महीने त्यौहार भी बहुत सारे हैं, जैसे कि लोहड़ी है 14 तारीख की और मकर संक्रांति इस बार 15 की पड़ रही है, पोंगल भी 15 का है, सूर्य उत्तरायण 15 तारीख को हो रहे हैं, सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती 23 तारीख को है, 25 तारीख को बसंत पंचमी, सरस्वती पूजा है, 26 तारीख को रिपब्लिक डे है आपका। अब आते हैं हमारे व्रत, जिसमें कि पौष पूर्णिमा है 6 तारीख को, एकादशी 2 तारीख की पुत्रदा एकादशी, 18 तारीख की षट्तिला एकादशी। ओम नमो नारायणाय। जब भी व्रत रखें उसकी कथा को पढ़ें, उसको जीवन में उतारें, तब वो असली होगा। वो, वो बात आपके मन में बसनी चाहिए, आपके कर्म में आनी चाहिए। भगवान शिव के जो भक्त हैं उनके लिए 4/19 को प्रदोष व्रत, 20 तारीख को शिवरात्रि। ओम नमः शिवाय। अट-, माफ कीजिएगा, 10 तारीख को अंगारकी संकष्टी, 21 तारीख को माघ अमावस्या और 15 तारीख को मकर संक्रांति है। तो ये हमारे त्यौहार भी हो गए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, इससे आपको कुछ सीखने को भी मिला होगा। आपके कर्म में अगर आप उसको उतारोगे तो आपको लाभ भी 100% होगा। और अगर ऐसा है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी वाला जो बटन है उसको दबाना मत भूलिएगा। आपके कुछ सुझाव है उनको भी देखिए दीजिएगा कि भाई क्या परिवर्तन कर सकते हैं, क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, गुड, अगर समय नहीं है तो गुड बैड छोटा सा भी लिख सकते हैं। और इससे क्या मिलता है, एक, एक कह सकते हैं कि पता लगता है कि क्या सुधार किया जा सकता है। तो उसके लिए मैं आपका आभारी रहूँगा। अगले वीडियो तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, सभी का ख्याल रखें। नमस्कार।